Hello everyone my name is Surbhi Khandelwal और आप देख रहे हैं Aasanstudy डॉट कॉम आज के इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 5.3 यानी कि Arithmetic progression की एक्सरसाइज 5.3 का क्वेश्चन नंबर 2 लेंगे। इस टू सेकंड क्वेश्चन के मैं फर्स्ट और थर्ड इस वीडियो के अंदर कंसिस्ट करूँगी और बाकी सारे क्वेश्चंस आपको खुद को सॉल्व करने पड़ेंगे और देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो हमें इस क्वेश्चन में सम फाइंड करना है। यहाँ पे आपके पास में एक एपी गिवन है, देखिए यहाँ पे सेवन प्लस लगा रखा है बीच में, तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे सम फाइंड करना है, ऊपर भी दे रखा है और साथ में प्लस भी लगा रखा है। इसका मतलब यहाँ पे हमको ये जो भी टर्म्स आएँगी उन सबको हमें उन सबका सम करके हमको फाइंड करना है। तो अब हमारे पास में एस एन सम का फॉर्मूला क्या होता है? सम का फॉर्मूला होता है S N is equals to N by two two A plus N minus one D. ये हमारा पास, हमारे पास में फॉर्मूला होता है। तो हमारे पास में इस एपी के अंदर क्या क्या गिवन है पहले ये देखते हैं। तो हमारी फर्स्ट टर्म क्या है जो कि है सेवन, यानी कि first term is equals to seven. और हमारा डी क्या है? D is your A two minus A one, यानी कि second term minus first term. Second term कितनी है? टेन वन बाई टू। क्या बोलेंगे इसको? टेन वन बाई टू को ten one by two is written like this, that is ten into two twenty two plus one twenty one upon two. हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, यानी twenty one upon two minus seven. आगे इसको सॉल्व करेंगे तो हम अगेन एलसीएम लेंगे, तो twenty one upon two minus seven upon one कैसे सॉल्व होगा? एलसीएम आ गया two, twenty one minus two को वन से डिवाइड करेंगे तो आएगा टू, टू को हम सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो seven into four two is fourteen, यानी कि सेवन अपॉन टू हमारी डी आ चुकी है। तो D is your seven upon two and A is your seven. इसके अलावा हमारे पास में एन या एस एन में से कोई एक टर्म होनी चाहिए, क्योंकि हमें पता है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए चार में से तीन टर्म्स हमारे पास में होनी चाहिए। तो तीन हमारे पास में आ, हमारे पास में ए है, डी है, इसके अलावा ना हमारे पास में इसके अंदर एन है और ना ही एस एन है। हमारे पास इस क्वेश्चन में ना एन है ना ही एस एन है, तो हमें अब एन फाइंड करनी पड़ेगी। पहले इस फॉर्मूले को यूज करने से पहले हमें एन फाइंड करनी पड़ेगी। तो एन फाइंड करने का फॉर्मूला क्या था हमारे पास में? A N is equals to A plus N minus one D, ये हमारा फॉर्मूला है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारे पास में ए गिवन है, ए इज योर सेवन और N is your, N is not given, और डी हमारा हमने निकाला था सेवन अपॉन टू, और हमारे पास में यहाँ पे ए एन गिवन है जो कि है 84, क्योंकि हमारा जो लास्ट टर्म होता है एपी का उसे ही हम ए एन बोलते हैं। तो यानी एंथ टर्म यानी कि 84 हमारे पास में गिवन है, ये हमने यहाँ पे पुट कर दिया। तो अब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे। 84 प्लस का 7 लेफ्ट में जाएगा तो माइनस का 7, n minus one multiply by seven upon two, यानी कि आ गया ये 77 और यहाँ से seven upon two n minus one ये जो टू है, यहाँ से इसके पास में मल्टीप्लाई में जाएगा और जो ये सेवन है जो कि ऊपर मल्टीप्लाई में है तो ये दूसरी तरफ़ जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। और यहाँ से बच गया एन माइनस वन सेवन से सेवेंटी सेवन कट हो गया तो आ गया eleven eleven into two twenty two और अब राइट साइड लेफ़्ट साइड में हमारे पास में आ चुका है ट्वेंटी टू और राइट साइड में हमारे पास में एन माइनस वन ये जब वन लेफ़्ट साइड में जाएगा या फिर ट्वेंटी टू के पास में जाएगा तो प्लस में हो जाएगा तो एन इज इक्वल्स टू हमारे आगे ट्वेंटी थ्री यानी कि हमारे पास में वो थर्ड टर्म भी आ चुकी है। हमारे पास में अब ए है डी है और एन है। अब हमें फाइंड करना है एस एन तो अब इस फॉर्मूले को हम यूज़ में लेंगे। बार बार मैं गाय बोले जा रही है। तो अब देखते हैं इसको आगे एस एन वाला फॉर्मूला कैसे लगाएँगे। तो अब हमारे पास में ए डी और एन सब कुछ आ चुका है। अब हम एस एन वाला फॉर्मूला लगाएँगे। S n is equals to n by two two a plus n minus one d अब यहाँ पे जो भी हमारे पास में वैल्यूज़ है वो हम पुट कर देंगे। N is your twenty three upon two two a means seven plus n is your twenty three minus one and d is your seven upon two आगे सॉल्व करेंगे twenty three upon two seven into two fourteen plus twenty three minus one is twenty two twenty two into seven upon two two यहाँ सेवन ट्वेंटी टू से कट हो गया तो आ गया इलेवन यहाँ पे और यहाँ से eleven into seven is seventy seven fourteen plus seventy seven यहाँ पे बन गया। और इधर हमारे पास मुझे ट्वेंटी थ्री अपॉन टू आगे इसको सॉल्व करेंगे तो फोर्टीन प्लस सेवेंटी सेवन कितना होता है? नाइन्टी वन और यहाँ से ट्वेंटी थ्री अपॉन टू इसको आगे सॉल्व करेंगे। अभी कट हो जाएगा तो आ जाएगा इलेवन पॉइंट फाइव अब हम नाइन्टी वन को और इलेवन पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? One zero four six point five this is our answer तो अब बढ़ते हैं हम इसी सेकंड क्वेश्चन का फ़र्स्ट हमने कर लिया है, अब हम सेकंड आप खुद करेंगे क्योंकि आप कर सकते हैं इसी फॉर्मूला से। मैं थर्ड वाला करवाऊँगी। थर्ड वाले में थोड़ा सा डिफरेंट है इसलिए। तो देखते हैं सेकंड थर्ड क्वेश्चन कैसे होगा। सो क्वेश्चन नंबर थ्री के अकॉर्डिंग हमारे पास में अगेन एक एपी गिवन है, जिसके अंदर क्वेश्चन नंबर टू के थ्री के अकॉर्डिंग ठीक है, जिसके अंदर हमारे पास में माइनस फाइव माइनस एट और ये जा रही है माइनस टू थर्टी की तरफ़, यानी अगेन यहाँ पे हमारे पास में ए एन गिवन है, ना कि एन तो हमारे पास में ए गिवन है दैट इज़ माइनस फाइव हमारे पास में डी गिवन है d is your a two minus a one what is your a two that is minus eight and what is your a one तो देखना यहाँ पे एक तो माइनस इस ए वन के पास में है, एक माइनस इस माइनस फाइव के पास में तो दो दो माइनस मिलके आगे जाके प्लस बना देंगे। तो आंसर आ गया माइनस का थ्री आंसर नहीं डी की वैल्यू आ गई माइनस थ्री और हमारे पास में यहाँ पे एन नहीं है और ना ही हमारे पास में एस एन गिवन है, क्योंकि हमें सम फाइंड करना है तो ना सम के लिए एस एन है, ना ही एन है। हमारे पास में यहाँ पे एक extra term a n given है। इस ए एन को यूज़ में लेके हमें एन की वैल्यू फाइंड करनी होगी और फिर वहाँ से एन की वैल्यू पुट करके एस एन की वैल्यू फाइंड करनी होगी। तो a n is your minus two thirty तो ए एन का फॉर्मूला क्या होता है?
A n is equals to A plus n minus one D value put करते हैं minus two thirty A n के प्लेस पे। What is your A that is minus five plus n minus one what is your D that is minus three यहाँ सारी वैल्यूज़ पुट कर दी। सॉल्व कैसे करेंगे? माइनस टू थर्टी के पास में माइनस फाइव गया प्लस के फॉर्म में। ऐसे ही यहाँ पे minus one n minus one और यहाँ पे माइनस का थ्री मल्टीप्लाई में है। काय आज तो बहुत बोल रही है। माइनस टू ट्वेंटी फाइव और यहाँ से हमारे पास में ये बन गया minus two twenty five plus minus minus होता है इसलिए। और आगे आ, ये माइनस का थ्री डिवाइड में चला गया एन माइनस वन यहाँ से माइनस से माइनस कट और हमारा आंसर आ गया एन माइन एन की वैल्यू आ गई n minus one is your seventy five ये कट होने के बाद में सेवेंटी फाइव आ गया। और n की वैल्यू हमारे यहाँ से आ गई सेवेंटी फाइव प्लस वन यानी कि सेवेंटी सिक्स तो हमारे पास में यहाँ से n की वैल्यू आ गई सेवेंटी सिक्स अब हमारे पास में एक n है, हमारे पास में a है और एक d है, ठीक है? तो अब हम देखते हैं a is your minus five d अब हमारे पास में यहाँ पे क्या गिवन है? A d n और a n भी गिवन है। तो हमारे पास में मैंने बताया था आपके पास में एक सेकंड फॉर्मूला भी होता है जो एल यूज़ में लास्ट टर्म यूज़ में लेके होता है। जो आपका ए एन होता है वही आपका एल होता है। तो ये आपका एल भी है यहाँ पे। हमारा फॉर्मूला क्या था वो? वो फॉर्मूला था S n is equals to n by two bracket में ए प्लस एल ये हमारा फॉर्मूला था। अब हमारे पास में देखो इसके लिए हमारे पास में एन भी है, हमारे पास में ए भी है और ए एन यानी कि एल भी है। तो हम एस एन डायरेक्टली यहाँ पे फाइंड कर सकते हैं। N is your seventy six upon two A is your minus five plus हमारे पास में यहाँ पे एल कितना है? माइनस का two thirty plus minus minus होता है तो आगे seventy six upon two is thirty eight minus five minus का टू थर्टी तो थर्टी एट इंटू माइनस का टू थर्टी फाइव आगे हम इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा? Minus eight nine three zero minus eight nine three zero ये हमारा आंसर हो गया एस एन का। I hope आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया हो इस वीडियो के अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर, या फिर कुछ भी पहले वाले क्वेश्चंस के अंदर तो प्लीज़ हमें बताइएगा, हमें मेल कर दीजिएगा या फिर हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की आईडी यहाँ पे गिवन है कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है तो आप प्लीज़ वहाँ जाके हमें फॉलो भी कीजिएगा, वहाँ पे भी हम बहुत सारा यूजफुल कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं। आई होप और अगर आपको समझ में आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ में जो कि टेंथ क्लास में है इस साल, आप प्लीज़ उनके साथ में भी शेयर कीजिएगा। Thank you so much मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.